Hello MSc, welcome to my channel. तो आज के लेक्चर पे हम आगे को कंटिन्यू करते हैं हमारा लेक्चर जो रहने वाला है molecular orbital theory पे, वो भी किसके, Tetrahedral complex. यानी कि आज के लेक्चर पे हमने क्या देखना है, हम थोड़ा आगे प्रोसीड करते हैं। हमने आज देखना है molecular orbital theory की हेल्प से क्या बनाना है, हमने molecular orbital diagram बनाना है, वो भी किसका, किसी भी Tetrahedral complex का, किसी भी Tetrahedral coordinate complex का, ठीक है। तो देखो ये सारी चीजें मैं आपको ऑलरेडी लास्ट लेक्चर पे बता चुकी हूँ। लास्ट लेक्चर पे हमने क्या क्या देखा था, molecular orbital theory क्या होती है मैंने आपको वहीं समझा दिया था। होप आपने वो लेक्चर देखा होगा। मैंने आपको वहां भी बोला था कि आपने यहाँ पर कोई बच्चों वाले काम नहीं करने, पोस्टुलेट्स वगैरह लिखने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपसे अभी पूछा जा रहा है आप क्या लिखेंगे, वो नेसेसरी पॉइंट लिखेंगे जो आपके लिए जरूरी है जब आप molecular orbital diagram बनाएंगे, ठीक है। तो आपने वो पॉइंट्स लिखने हैं, आपको बस मॉलिक्यूल, molecular orbital theory के जो पोस्टुलेट्स रहते हैं जो हम जूनियर क्लासेस पर पढ़ते हुए आ रहे हैं वो लिखने की जरूरत नहीं है कि थ्योरी इसने डिराइव की वगैरह वगैरह, ओके। तो यहाँ आपसे पूछा गया है कि किसी भी टेट्राहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल या फिर स्क्वायर प्लेनर बोलिए, इन कॉम्प्लेक्स के लिए, इन कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स के लिए आपको molecular orbital diagram बनाना है। तो आप जस्ट इतनी चीजें एक्सप्लेन कीजिए जितना नेसेसरी है, बाकी छोड़ दीजिए, ओके। तो देखिए लास्ट लेक्चर पे मैंने आपको ये दोनों थ्योरी पॉइंट समझा दिए थे कि क्या-क्या चीजें हुई थी, सारी चीजें। उसके साथ साथ हमने लास्ट लेक्चर पे देख लिया था कि किसी भी ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए molecular orbital diagram कैसे बनेगा, ओके। तो आज के लेक्चर पे हम लोग पहले के ऑक्टा कर लिया, अब हमने आज हम बात करेंगे टेट्रा के लिए, यानी कि आज हमने देखना है किसी भी Tetrahedral complex के लिए, किसी भी Tetrahedral coordinate complex के लिए molecular orbital diagram कैसे ड्रॉ किया जाता है with the help of molecular orbital theory, okay. तो अगर आपने ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स का देखा है तो आपको बहुत इजीली समझ में आएगा, क्योंकि वही चीजें रिपीट है, थोड़ा दिमाग लगाने की चीज है बस, ओके। तो देखो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को, ठीक है। तो मैं जितना अगर आपने नहीं देखा है तो मैं ट्राई करूंगी कि थोड़ा आपको मैं बेसिक से लेके ही चलूं, बट स्टार्ट करते हैं जो भी है, ठीक है। तो देखो ना, molecular orbital diagram बनाना है आपने किसी भी Tetrahedral coordinate complex, ठीक है। सिंपल Tetrahedral complex का नहीं बनाना। Tetrahedral complex क्या हुआ, आप मीथेन को भी तो एज ए Tetrahedral complex कह सकते हैं, क्यों, इसका हाइब्रिडाइजेशन भी आपको क्या मिलेगा, sp3 मिलेगा, और इसकी ज्योमेट्री आपको क्या मिलेगी, Tetrahedral मिलेगी, ओके। बट हमने ऐसे कॉम्प्लेक्स का molecular orbital diagram नहीं बनाना है, ये चीज ध्यान में रखो। आपको किसी भी कोऑर्डिनेट कंपाउंड का, कोऑर्डिनेट कंपाउंड क्या होता है, कोऑर्डिनेट कंपाउंड में आपका क्या होता है, एक मेटल होता है, सेंट्रल मेटल एटम बोल सकते हैं, एक आपका सराउंडिंग एटम होता है, ओके। और सेंट्रल मेटल एटम हमेशा आपका कोई भी डी ब्लॉक एलिमेंट या फिर आप बोल सकते हैं ट्रांजिशन मेटल ही होगा, ओके। और सराउंडिंग एटम आपके क्या होंगे, लिगेंड्स होंगे, ओके। लेकिन यहाँ देखिए, यहाँ सेंट्रल मेटल आपका कौन है, कार्बन है, सराउंडिंग एटम कौन है, हाइड्रोजन है। तो सेंट्रल मेटल कार्बन होना पॉसिबल नहीं है, सराउंडिंग और हाइड्रोजन तो लिगेंड्स होते नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है कि आप ऐसे कंपाउंड के लिए आप क्या ये molecular orbital diagram नहीं बना रहे, आप कैसे कंपाउंड के लिए बना रहे हैं, कोऑर्डिनेट कंपाउंड कोऑर्डिनेट कंपाउंड मतलब कि सेंटर देखो कोऑर्डिनेट कंपाउंड क्या होता है? कोई भी कंपाउंड जो क्या है, एक सेंट्रल मेटल एटम होगा उसके पास, दूसरा उसके पास होगा एक लिगेंड तो इनके कॉम्बिनेशन यानी कि यहाँ पर जो सेंट्रल मेटल एटम क्या हो सकता है, मैंने बोला था डी ब्लॉक एलिमेंट सिर्फ़ डी ब्लॉक एलिमेंट हो सकते हैं, यहाँ पर इनके अलावा कोई भी दूसरा एलिमेंट नहीं होगा ओके तो अगर यहाँ पर को आपके पास डी ब्लॉक एलिमेंट और डी ब्लॉक एलिमेंट के साथ लिगेंड अटैच है ओके तो इस केस में जो ये कंपाउंड ड्रॉ करेंगे, उसे हम नॉर्मल कंपाउंड नहीं बोलेंगे, इसे बोलेंगे कोऑर्डिनेट कंपाउंड ओके तो आज हम लोग MOT जो थ्योरी हम पढ़ रहे हैं, वो कोऑर्डिनेट कंपाउंड के लिए पढ़ रहे हैं, क्योंकि CFT में कुछ लिमिटेशंस आ गई थी। क्या लिमिटेशंस बनी थी? मैंने आपको CFT के लेक्चर पे बनाया है और आपको जब मैंने लास्ट लेक्चर पे टेट्रा ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात की थी, वहाँ भी एक्सप्लेन किया हुआ है ओके तो ये चीज़ समझ में आए। तो आज हमने क्या बनाना है? molecular orbital diagram बनाना है फॉर एन Tetrahedral complex okay अब पहले ये चीज़ समझ लीजिए कि molecular orbital diagram मतलब क्या हो गया। हम बोलते तो है molecular orbital diagram बट इसका मतलब क्या हुआ ओके अगर आपने पहले लेक्चर पर देखा है तो आप वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं, वरना आपके रिविजन के लिए भी ठीक हो जाएगा, ठीक है? तो देखिए हुआ क्या है, हमने बनाना है molecular orbital theory से molecular orbital diagram, ठीक है? तो एमओ डायग्राम, ओके। अब molecular orbital diagram क्या हुआ? तो सिंपल सी बात है, आपके क्या होते हैं, सपोज मैं क्या है हाइड्रोजन का रिस्पेक्ट पर बात करूँ तो देखो हाइड्रोजन क्या है, ये एक मॉलिक्यूल है, ओके, H2 क्या है, मॉलिक्यूल है, एटम तो है नहीं, लेकिन इसके अंदर तो दो एटम प्रेजेंट है, कौन कौन सा, एक हाइड्रोजन एक दूसरा हाइड्रोजन। सपोज मैं इसे हाइड्रोजन ए कह दूं, इसे हाइड्रोजन बी कह दूं, तो इन हाइड्रोजन के कॉम्बिनेशन से क्या बना आपका H2 बना, ओके। अब देखो होता क्या है, molecular orbital theory ने क्या बोला कि ये दोनों देखो वीएससी सॉरी वीबीटी क्या बोलती थी, वीबीटी बोलती थी कि ये दोनों एटम आपका क्या है, ये जो एटम है ये भी आपका एटम है, इनके पास अपने अपने ऑर्बिट तो होंगे ना, इसके पास भी एक ऐसा ऑर्बिट होगा, इसके पास भी एक ऐसा ऑर्बिट होगा, और ऑब्वियस सी बात है हाइड्रोजन में कितना इलेक्ट्रॉन, वन इलेक्ट्रॉन, यानी कि इसके पास भी वन इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी वन इलेक्ट्रॉन है, लेकिन दोनों इलेक्ट्रॉन की स्पिन होनी चाहिए अपोजिट। अगर स्पिन अपोजिट नहीं होगा तो बॉन्डिंग कैसे पॉसिबल होगी, तो बॉन्डिंग कराने के लिए इसकी स्पिन होनी चाहिए अपोजिट, ओके। तो जैसे ही आप इन दोनों एटम्स के ऑर्बिट को, कोई भी एटम, ठीक है, इन दोनों के केस में कब मैं कह रही हूँ, जब मैं हाइड्रोजन की बात कर रही हूँ, तो आपने क्या करना है, अपने एटमिक ऑर्बिट को, आपके जो एटम है, आपका एटम जो ऑर्बिट जनरेट करेगा, उन एटमिक ऑर्बिट को आपने क्या करना है, ऐड कर देना है, जोड़ना है, जैसे भी मिक्स करेंगे इनके कॉम्बिनेशन से या फिर बोल सकते हैं इनके ओवरलैपिंग से आपको एक और ऑर्बिट मिलेगा ये, ओके। तो ये ऑर्बिट जो है इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बना है, जहाँ से हाइब्रिडाइजेशन का फिनोमिना जनरेट हुआ था। तो इसकी फिनो इसकी वजह से इन दोनों ऑर्बिट के, ये दोनों क्या है आपके एटमिक ऑर्बिट है, ये भी एटमिक ऑर्बिट है, इन दोनों एटमिक ऑर्बिट के कॉम्बिनेशन से आपको एक ऑर्बिट जनरेट हुआ जिसमें आपके दोनों इलेक्ट्रॉन है, ये भी ये भी। तो आप देख सकते हैं ये इलेक्ट्रॉन भी, ये इलेक्ट्रॉन भी है। अब आप इसे एटमिक ऑर्बिट नहीं बोलेंगे, क्यों? क्योंकि इसमें इस हाइड्रोजन का कॉन्ट्रीब्यूशन भी है, इस हाइड्रोजन का कॉन्ट्रीब्यूशन है भी, भी है, तो इन दोनों के कॉन्ट्रीब्यूशन से ओवरऑल मॉलिक्यूल क्या बन गया, H2, okay. तो आपका H2 generate हो गया। H2 आपका क्या है, मॉलिक्यूल है, तो ये ऑर्बिट अब आपका क्या हो जाएगा, मॉलिक्यूलर ऑर्बिट। तो आपने यही ऑर्बिट बनाना है, जैसे समझ में आया, तो आपने क्या कराना है, यही तो ऑर्बिट बनाना है, बट ये ऑर्बिट क्या है, H2 जैसे सिंपल कंपाउंड के लिए नहीं बनाना, आज आपने किसी भी टेट्राहेड्रल कोऑर्डिनेट कंपाउंड के लिए ऐसे ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिट को बनाना है एंड then ये जब ऑर्बिट आप बनाना सीख जाएँगे, इनको एक एनर्जी प्रोफ़ाइल डायग्राम में एक प्रॉपर वे में जब आप अरेंज करेंगे तो उससे जो आपका ओवरऑल डायग्राम आपको मिलेगा, उसी को तो बोलते हैं molecular orbital diagram for an tetrahedral coordinate compound. इतनी चीज़ क्लियर है? बस इतना सा काम था आपका, बस इतनी चीज़ क्लियर है। तो यहाँ तो आपका सिंपल सी बात होगी कि आपने ये एटम लिए सिंपल सिंपल समझ गए, ओके। लेकिन कोऑर्डिनेट कंपाउंड वो भी कौन सा, टेट्राहेड्रल कोऑर्डिनेट कंपाउंड, जिसमें क्या होगा, आपका मेटल होगा। कोऑर्डिनेट कंपाउंड में मेटल और लिगेंड ही तो होंगे। आपको मैंने क्या बोला, एटम को चूज़ करो, जैसे H2 molecule जो है आपका टेट्राहेड्रल कोऑर्डिनेट कंपाउंड कैसा होगा, मेटल मेटल लिगेंड के साथ क्या होंगे, चार लिगेंड होंगे। समझ में आ रहा है? टेट्राहेड्रल कोऑर्डिनेट कंपाउंड क्या होता है, ये सारी चीज़ तो नोन है ना। मेटल होगा सेंट्रल पे आपका, मेटल के साथ अगर चार लिगेंड अटैच है, ओके, और इनका अटैच होने का वे भी अलग होता है, क्योंकि देखो टेट्राहेड्रल और एक और होता है स्क्वायर प्लेनर। स्क्वायर प्लेनर के केस में भी लिगेंड आपके चार ही होंगे और टेट्रा के केस में भी लिगेंड आपके चार ही होंगे, लेकिन अरेंजमेंट का वे अलग होगा, ओके। तो टेट्राहेड्रल के केस पे क्या होंगे आपके, मेटल एक है, मेटल के साथ लिगेंड क्या है, चार है, यानी कि आपको ये है आपका मॉलिक्यूल ये आपके बना। इस मॉलिक्यूल में जो एटम है वो क्या है, एक है आपका मेटल, एक है आपका लिगेंड, ओके। अब आपने क्या करना होगा, जैसे आपने यहाँ किया, इसके भी आपने क्या बनाने होंगे, ये एक एटम है तो इसका भी एटॉमिक ऑर्बिट निकालना होगा, इसका भी आपने एटॉमिक ऑर्बिट निकालना होगा, और जब इन दोनों के एटॉमिक ऑर्बिट कंबाइन कर लेंगे, कंबाइन बोल सकते हैं या फिर ओवरलैपिंग कर सकते हैं। देखो एक और चीज आप ध्यान से सुनेगा, हमेशा सारी ओवरलैपिंग फेवरेबल नहीं होती। अब आप देखो, आपने एक लॉक ले रखा है, आपने दूसरी की ले रखा है, अब वो फिट तो होंगे पर प्रॉपर वे में फिट होंगी नहीं होंगी, मतलब उसका काम और दोनों का काम क्या है, एक दूसरे को फिट करना, समझ में आ रहा है? एक लॉक है एक की है, ओके, उन दोनों का काम क्या है, एक दूसरे में फिट होना, दोनों का अपना अपना काम है कि एक दूसरे के साथ फिट होना। लेकिन अगर आपने लॉक ही अलग ले लिया, की अलग ले लिया, उनकी सिमेट्री मैच नहीं करी, तो वो कैसे ऐड होंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो वही चीज यहाँ होता है, दोनों का काम तो है एक दूसरे के साथ कंबाइंड होकर मॉलिक्यूलर ऑर्बिट को जनरेट करना, ओके। लेकिन क्या ये दोनों एक दूसरे के साथ सुटेबल है, क्या एक दूसरे की सिमेट्री के साथ मैच कर रहा है, वो देखना जरूरी है, ओके। तो सारे केस में ऐसा नहीं होता कि आपने एटॉमिक ऑर्बिट को कंबाइन कर दिया और आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिट जनरेट हो गया, समझ में ऐसा कुछ नहीं होता, कभी कभी होगा, कब होगा वो भी मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। तो देखो अब आपने क्या करना है, अपना मेटल का एटॉमिक ऑर्बिट लेना, लिगेंड का एटॉमिक ऑर्बिट लेंगे, इन दोनों को कंबाइन कराएँगे और आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिट जनरेट हो जाएगा। और इसी जो आप यहाँ मॉलिक्यूलर ऑर्बिट जनरेट होगा, जब आप इसे एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम में रखेंगे तो आपका जो डायग्राम बनेगा उसी को बोलते हैं molecular orbital diagram for an tetrahedral complex, okay. अब देखो, अब बात समझने वाली है कि क्या मेटल में कौन कौन से ऑर्बिट होते हैं। आपने ये भी तो देखा, मेटल एक एटम है बोला, तो मेटल के अंदर कौन कौन से एटॉमिक ऑर्बिट होंगे और लिगेंड के अंदर कौन कौन से एटॉमिक ऑर्बिट होंगे, ओके। तो देखो लिगेंड तो आपके चार है, ओके, और लिगेंड जो है वो क्या होता है, आपको मैंने लास्ट लेक्चर पे भी बताया था, लिगेंड के ऊपर होता है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन और ये कोऑर्डिनेट कंपाउंड ऐसे ही बनाते हैं। इन लिगेंड का क्या बिहेवियर होता है, अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देता है मेटल के पास, ओके। और मेटल का ये बिहेवियर होता है कि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है अपने ऑर्बिट में, अपने डी ऑर्बिट में, अपने शेल में, ओके। तो जैसे ही ऑर्बिट में, मतलब ये अपने इसके लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपने साथ एक्सेप्ट करता है तो इनके बीच में एक बॉन्ड क्रिएट हो जाता है, ओके।
अब देखो अब होगा क्या कि यहाँ पर को जो बॉन्डिंग हो रही है ना वो लोन पेयर या फिर आप बोल सकते हैं दो इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग की वजह से हो रही है। क्यों? क्योंकि मेटल है, मेटल के साथ लिगेंड अटैच है, वो भी कितने लिगेंड है, चार लिगेंड है। ओके, अब ये चारों लिगेंड के पास क्या होगा, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, सबके पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो ये अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को कहाँ डोनेट कर रहे हैं, क्योंकि इनका क्या होता है, लुईस बेसिक नेचर होता है। ये क्या होता है, लुईस बेस होता है। मैं आपको बता चुकी हूँ ये सारी चीजें। मेटल आपका लुईस एसिड होता है, क्यों? क्योंकि मेटल का क्या बिहेवियर होता है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने का, और ये बिहेवियर किसका होता है, ऑब्वियसली बात है लुईस एसिड का। लुईस बेस का क्या बिहेवियर होता है, ये अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। तो लिगेंड यहाँ क्या करता है, अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, तो आप लिगेंड को क्या बोलेंगे, लुईस बेस बोलेंगे। सिंपल है। अब देखो यहाँ पर जो बॉन्डिंग हो रही है ना वो किसकी वजह से हो रही है, दो इलेक्ट्रॉन के डोनेशन की वजह से हो रही है। ये चीज ध्यान पर रखना, यानी कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के डोनेशन की वजह से बॉन्डिंग हो रही है, और बॉन्डिंग जो होती है वो हेड टू हेड ओवरलैपिंग होती है, यानी कि सिग्मा बॉन्ड। देखो यहाँ कौन सा बॉन्ड फॉर्म हो रहा है आप खुद देख सकते हो। देखो मैं आपको कंफ्यूज नहीं करती हूँ, आप सिंपली ऐसा समझ लीजिए, लोन पेयर को छोड़िए, आप ये समझिए कि मेटल और लिगेंड के बीच में कौन सा बॉन्ड बना है, डबल ट्रिपल कौन सा बना है, सिंगल बना है। सिंगल बॉन्ड मतलब कौन सा बॉन्ड हुआ, सिग्मा बॉन्ड। तो इन दोनों के बीच में ओवरलैपिंग कौन सी होगी, ऑब्वियस सी बात है हेड टू हेड ओवरलैपिंग होगी। तो यहाँ पे ये चीज समझिए कि मेटल और लिगेंड के बीच में सिग्मा बॉन्ड क्रिएट हो रहा है, वो भी किसकी वजह से हो रहा है, जब लिगेंड के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को आप डोनेट कर रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहे हैं मेटल के पास, और यहाँ पर जो ओवरलैपिंग होगी वो कौन सी होगी, हेड टू हेड ओवरलैपिंग होगी। इतनी चीज क्लियर है। अब मैं आपको बताती हूँ कि मेटल के कौन कौन से, देखो लिगेंड तो लिगेंड है, चार लिगेंड आपके पास है, ओके। तो आपने क्या कराना है, जो आपका यहाँ पे मेटल है ना, मेटल के और भी देखो यहाँ पे आपके चार लिगेंड है ना ये, ओके, तो इसका मतलब लिगेंड आपका बॉन्ड बना रहे हैं इस मेटल के साथ, ओके, यानी कि लिगेंड के पास जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उसे आपने कहाँ फिट करना है, मेटल के ऑर्बिट में, ओके। तो मेटल के पास ऐसे कौन कौन से ऑर्बिट है, क्योंकि देखो ये आपकी CFT की एक लिमिटेशन और MOT का एक सिग्निफिकेंस था कि मेटल का, देखो मेटल मैंने आपको फर्स्ट में भी, फर्स्ट लेक्चर पे भी बताया था, यहाँ पे जो आप ट्रांजिशन मेटल लेते हैं ना उसके पास CFT तो बोलती थी कि सिर्फ D block element, sorry CFT ये बोलती थी कि सिर्फ डी ऑर्बिट ही आपका क्या होगा, बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होगा अकॉर्डिंग टू CFT। ये सारी चीजें मैंने आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। लेकिन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी क्या बोलती है, आपने जो सेंट्रल मेटल पे सेंट्रल एटम आपने क्या लिया है, सेंट्रल मेटल एटम लिया है डी ब्लॉक एलिमेंट, लेकिन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम जब आप ड्रॉ करेंगे उस केस में आपने सेंट्रल मेटल एटम का डी ब्लॉक के साथ, सॉरी डी एलिमेंट, तो देखो ये चीज मैं आपको यहाँ भी एक्सप्लेन कर चुकी थी पहले पे कि देखो जो यहाँ पे आप ट्रांजिशन मेटल आयन लेते हैं ना, वो ट्रांजिशन मेटल आयन के क्या होगा, आपको सारे ऑर्बिट का कंट्रीब्यूशन कराना है। मतलब देखो जब हम CFT क्रिस्टल फील्ड स्ट्रक्चर बनाते थे ना, उस केस में जब हम लोग टेट्राहेड्रल ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर बनाते थे तो उस केस में हम लोग जो मेटल था आपका सेंट्रल मेटल एटम था, उस मेटल का सिर्फ डी ऑर्बिट को, सिर्फ डी ऑर्बिटल को आप इन्वॉल्व कराते थे बॉन्डिंग में, ओके।
लेकिन ये CFT की एक लिमिटेशन बन गई थी। मैंने आपको CFT के लेक्चर पे बताया था कि CFT क्या करती थी, वो मेटल के से मेटल में क्या और ऑर्बिट भी तो है, एस भी है, पी भी है, डी भी है, ओके। लेकिन CFT जो बात करती है वो सिर्फ डी ऑर्बिट की करती है, बाकी ऑर्बिट को छोड़ देती है, तो ये तो गलत बात होगी। लेकिन जब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी आई, मैंने क्या बोला था, ये CFT का आपका क्या था, आ, बोल सकते हैं CFT का आ, आ, तो ये क्या थी, CFT के बाद थ्योरी आई, यानी कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ने क्या अपने अंदर वो सारी चीजों को सुधार लिया जो CFT की क्या बन गई थी लिमिटेशन। CFT ने बोला सिर्फ डी ऑर्बिट इन्वॉल्व होगा, ठीक है, जब आप बॉन्डिंग करा रहे हैं कोऑर्डिनेट कंपाउंड में तो सिर्फ डी बॉन्डिंग, डी ऑर्बिट को आप इन्वॉल्व कर रहे हैं बॉन्डिंग में, ओके, ठीक है। तो देखो ये चीज मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, मैंने आपको क्या बोला कि कोई भी ट्रांजिशन मेटल आयन जो आपका डी ब्लॉक एलिमेंट है वो आपके ट्रांजिशन मेटल एटम भी हो सकते हैं, आयन भी हो सकते हैं, ओके। तो ये जो है ना, ये आपका सिर्फ डी ऑर्बिट का कंट्रीब्यूशन नहीं करते, मैं फर्स्ट लेक्चर पे बता चुकी हूँ क्यों। देखो हुआ क्या था, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी से पहले आपकी CFT वगैरह सब आ गई थी, CFT, VBT वगैरह सब आ चुकी थी, ओके। और VBT की लिमिटेशन, CFT की लिमिटेशन, सारी चीजें जितनी भी लिमिटेशन इनकी थी, ये सारी लिमिटेशन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ने अपनी थ्योरी में आ, क्या बोल सकते हैं, सुधार ली थी, यानी कि इनकी लिमिटेशन को इसने अपनी थ्योरी पे क्या किया था, इनको प्रूव किया था कि नहीं ऐसे ये सारी चीजें गलत है, ओके। ठीक है, तो ये देखो ये चीज मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर पे भी बताई थी कि कोई भी ट्रांजिशन मेटल आयन बोला या फिर आप एटम बोले, ओके, ये सिर्फ डी ऑर्बिट का कंट्रीब्यूशन नहीं करता, ये क्या अपने सारे ऑर्बिट। देखो हुआ क्या था आपको पता है, जब मैंने आपको CFT पढ़ाई थी वहां भी मैंने आपको बोला CFT के केस पे आप जो मेटल एटम लेते थे ना सेंटर का, उसका सिर्फ डी ऑर्बिट लेते थे, याद है ना, CFT में हम लोग सिर्फ डी ऑर्बिट की बात करते हैं और ये चीज इसकी लिमिटेशन बन गई थी, CFT का एक लिमिटेशन बन गया कि क्यों, देखिए ना मेटल है, मेटल के पास एस ऑर्बिट भी होगा, पी भी होगा, डी भी होगा, तो ऐसे क्या बात है कि सिर्फ आप डी का कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं और एस और पी की बात नहीं कर रहे, ये तो गलत चीज होगी। तो ये CFT की लिमिटेशन थी, मैंने आपको CFT के लेक्चर पर भी बताया था, ओके। तो देखो CFT के बाद आपकी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी आई थी, CFT की बात क्या आई थी, लेफ्ट थ्योरी भी आई थी, लिगेंड फील्ड थ्योरी भी आई थी, ओके, और उसी के साथ साथ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी भी आई। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पे आज हम बात कर रहे हैं, तो इसी के बारे में मैं आपको बताती हूँ कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ने क्या किया था, CFT के जो लिमिटेशन थे उनको अपनी थ्योरी में फुलफिल किया था। क्यों? क्योंकि CFT ने तो ऐसा बोला था कि मेटल के सिर्फ डी ऑर्बिट इन्वॉल्व होता है बॉन्डिंग में, तो जिस वजह से क्या है साइंटिस्ट ने बोल दिया कि ये थ्योरी फेल हो चुकी है, ये मतलब गलत चीज है कि सिर्फ डी ऑर्बिट तो इन्वॉल्व हो नहीं सकता, बाकी ऑर्बिट को भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा। तो जब दूसरे साइंटिस्ट ने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी बनाई तो इन्होंने क्या किया, इस लिमिटेशन को अपनी थ्योरी में फुलफिल किया। कैसे? इन्होंने बोला कि हाँ चलो मेटल का डी ऑर्बिट ही कॉन्ट्रीब्यूट नहीं करेगा, डी के साथ साथ एस ऑर्बिट पी ऑर्बिट भी कंट्रीब्यूट करेंगे। इसीलिए जब हम लोग molecular orbital diagram बनाते हैं तो उसमें हम लोग मेटल का जो आपका ट्रांजिशन मेटल है, उसका सिर्फ़ डी ऑर्बिट को कंट्रीब्यूट नहीं करते एस को भी कंट्रीब्यूट करते हैं पी को भी कंट्रीब्यूट करते हैं। और कैसे? तो देखो, इससे क्या होगा डी ऑर्बिट अगर होता, सिर्फ़ मेटल का सिर्फ़ डी ऑर्बिट लेते तो ऑब्वियस सी बात है इसमें कितने ऑर्बिट होते? फाइव ये आपका पूरा एक ऑर्बिटल है डी ऑर्बिटल तो इसमें कितने ऑर्बिट होते? फाइव ओके लेकिन अब आपके कितने होंगे? जब आप molecular orbital diagram बनाएँगे, उस केस में टोटल नंबर ऑफ़ ऑर्बिट आपके पास कितने होंगे? नाइन ऑर्बिट हम ऑर्बिट कितने ऑर्बिटल्स कौन से बात कर रहे हैं? वैलेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है? वैलेंस शेल पे आउटर शेल पे, ठीक है? सारे नहीं, सारे तो कितने सारे हो जाएँगे? बट हम वैलेंस की बात करें तो वैलेंस में आपको कौन कौन से मिलेंगे? एक एस ऑर्बिट भी मिलेगा, एक एस ऑर्बिटल भी मिलेगा, एक पी भी मिलेगा और डी भी मिलेगा, ओके? तो एस ऑर्बिटल में नंबर ऑफ़ ऑर्बिट कितने होते हैं? एक होता है। पी में कितने होते हैं? तीन होते हैं और डी में कितने होते हैं? फाइव होते हैं। तो आप इन तीनों को ऐड कीजिए, कितना हुआ? फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन। तो ऑब्वियस सी बात है कि ट्रांजिशन मेटल एटम जो है आपका, वो टोटल कितने वैलेंस एटमिक ऑर्बिट का कॉन्ट्रीब्यूशन करेगा? नाइन वैलेंस एटमिक ऑर्बिट का कॉन्ट्रीब्यूशन करेगा। इतनी चीज़ का समझ में आए? ये भी ऑर्बिट क्या होंगे? ये होंगे, ओके? अब आप ये चीज़ समझ लीजिए, मैंने क्या बोला? मेटल, इतनी चीज़ समझ में आई ना? मैंने क्या बोला? मेटल आपका एक एटम है, इसके साथ लिगेंड अप्रोच करे तो मेटल के भी तो ऑर्बिट है, कहाँ अप्रोच करेंगे? लिगेंड की ऑर्बिट, मेटल की ऑर्बिट, क्योंकि ये भी एक एटम है, ये भी एक एटम है, तभी तो पूरा मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बनाएँगे। तो मेटल में कितने ऑर्बिट है? मैंने आपको क्या बोला, एक एस ऑर्बिटल है, एक पी ऑर्बिटल है, एक डी ऑर्बिटल है। एस में नंबर ऑफ़ ऑर्बिट एक, पी में number of orbit three and D में number of orbit one two three four five okay अब आप बोलेंगे यहाँ तो नंबर ऑफ़ ऑर्बिटल कितने हैं? नाइन ऑर्बिटल है, लेकिन यहाँ पर को बॉन्डिंग कितने बना रहे हैं? फोर बना रहे हैं। तो ये क्या प्रॉब्लम है? देखो प्रॉब्लम ये है कि देखो आपका जो मेटल है, मेटल में नंबर ऑफ़ ऑर्बिट तो नाइन है, ओके, लेकिन कंट्रीब्यूट कितने करेंगे? सारे के सारे ऑर्बिट, मैंने आपको क्या बोला, बॉन्डिंग में इन्वॉल्व नहीं हो सकते, ज़रूरी तो नहीं है। आपने सारे, आपका कोई ऑर्बिट उठाया आपने और दूसरे ऑर्बिट के साथ ओवरलैप करा दिया, तो क्या ज़रूरी है कि बॉन्डिंग होगी? नहीं हो सकता। तो वही चीज़ यहाँ पे मैं बताना चाह रही हूँ, जैसे ऑक्टा के केस पे क्या होता था, मेटल के नौ ऑर्बिट में से सिर्फ़ सिक्स ऑर्बिट आपके बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होते थे, क्योंकि बाहर से आपको सिक्स लिगेंड के साथ आपने बॉन्डिंग करानी है, ओके। सिमिलरली वो चीज़ ध्यान में रखिए कि आपके जो टेट्राहेड्रल केस है, टेट्राहेड्रल में आपके नाइन में से सिर्फ़ फोर ऑर्बिट आपके मेटल के क्या है, फोर ऑर्बिट बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होंगे, remaining five as it is रहेंगे, वो वैसे की वैसे ही रहेंगे, बॉन्डिंग में इन्वॉल्व नहीं आ रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो नॉन बॉन्डिंग होंगे। समझ में आ रहा? जो बॉन्डिंग में, जो ऑर्बिट बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होते हैं उनको आप बोलते हैं बॉन्डिंग ऑर्बिट। वो भी दो टाइप की होता है, एक होता है बॉन्डिंग, एक होता है एंटी बॉन्डिंग। अगर आपका बॉन्डिंग बना है तो उसी का उल्टा आप हो जाएगा एंटी बॉन्डिंग, जिसे आप स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। और बचे हुए इसमें जो पाँच ऑर्बिट है वो आपकी क्या होंगी, नॉन बॉन्डिंग, यानी कि नॉन बॉन्डिंग मतलब कि वो एज इट इज रहेंगे। तो इतनी चीज समझ में आए। और ये चीज मैंने आपको बता भी दी थी कि तीन टाइप के orbit, bonding orbit, anti bonding orbit और आपके क्या होते हैं नॉन बॉन्डिंग ऑर्बिट, जिसमें आपके बॉन्डिंग ऑर्बिट क्या होता है, हमेशा नीचे की ओर, जैसे आप यहाँ डायग्राम बनाएँगे तो नीचे की ओर जो आपको ऑर्बिट दिखता है उन ऑर्बिट को आप बोलते हैं बॉन्डिंग ऑर्बिट, जो ऊपर की ओर ऑर्बिट दिखते हैं उसे आप बोलते हैं एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिट, और जो बीच में होता है उसे आप बोलते हैं नॉन बॉन्डिंग ऑर्बिट। अब ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए क्योंकि आप एनर्जी प्रोफ़ाइल डायग्राम बना रहे हैं, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? एनर्जी। इसका मतलब आपको पता होना चाहिए कि बॉन्डिंग ऑर्बिट जब भी आप ड्रॉ करते हैं, इसकी एनर्जी सबसे कम होती है, इसकी एनर्जी क्योंकि बॉन्डिंग ऑर्बिट है वो स्टेबल ऑर्बिट है, ओके। अब कंपाउंड आपका मतलब आपका ऑर्बिट स्टेबल है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी एनर्जी कम होनी चाहिए। तो आप बॉन्डिंग ऑर्बिट को हमेशा कहाँ रखते हैं? नीचे रखते हैं, ताकि ये शो करे कि इसकी एनर्जी सबसे कम है। एंड then उसके बाद सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है एंटी बॉन्डिंग की, तो सबको इससे क्या करते हैं? ऊपर की ओर ड्रॉ करते हैं। इसकी एनर्जी क्या होती है? सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा अनस्टेबल होता है, तो इसे हम यहाँ रखते हैं। देखो एनर्जी कितनी ज़्यादा है। सिमिलरली अब आया नॉन बॉन्डिंग। अब मैंने क्या बोला, कुछ ऑर्बिट तो क्या होता है, होते हैं आपके एटम में प्रेजेंट होंगे, लेकिन क्या है, बॉन्डिंग में इन्वॉल्व नहीं होते, तो उन्हें कहते हैं नॉन बॉन्डिंग, ओके। तो नॉन बॉन्डिंग की एनर्जी क्या होती है? उसी ऑर्बिट के इक्वल, जैसा जो आपका एटम था उसी एटम के इक्वल होता है, इसकी एनर्जी में कोई चेंज नहीं आता है, तो इसे आप क्या है एज इट इज रखते हैं, आगे को ड्रॉ करते हैं। इनकी एनर्जी क्या है, इसकी और इसकी एनर्जी क्या होती है, इक्वल होती है, जितनी थी वैसी की वैसी रहती है। इतनी चीज क्लियर आई, ये समझ में आया। अब देखो, अब मैं आपको बताती हूँ कि, कि क्यों मेटल के, मेटल आपका जो एक एटम है जो ऑर्बिट बना रहा है टोटल नाइन, तो लेकिन इन नाइन ऑर्बिट में से सिर्फ आपके चार ऑर्बिट ही बॉन्डिंग में इन्वॉल्व क्यों कर रहे हैं, रिमेनिंग आपके जो पाँच बचे हुए हैं वो बॉन्डिंग में इन्वॉल्व क्यों नहीं हो रहे। तो वही चीज है जैसे आपने ऑक्टा के केस पे देखा था, होता क्या है देखो प्रॉपर वे में अगर आप इसकी बात करना चाहे तो आपको एक्सपेरिमेंटली तो इसके लिए कैरेक्टर टेबल ड्रॉ करनी होती है मेटल के लिए। जैसे आप देख सकते हैं, जैसे आप Group theory पे भी पढ़ते थे, आपने क्या है कैरेक्टर टेबल ड्रॉ करनी होगी, ये बताएगा कि मॉलिक्यूल में कितनी सिमेट्री प्रेजेंट है। देखिए एलिमेंट ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है, यानी कि आइडेंटिटी आपकी प्रेजेंट है, सी थ्री एक्सेस प्रेजेंट है, वो भी eight C three axis present है, ठीक है। तो सी टू एक्सेस भी प्रेजेंट है, number of C two axis कितनी है, three, okay. S four axis भी प्रेजेंट है, number of S four axis है सिक्स, और सिग्मा डी यानी कि सिग्मा डी यानी कि प्लेन ऑफ डाईहेड्रल प्लेन आपका प्रेजेंट है, वो भी कितने हैं, सिक्स, ओके। तो इतनी सारी चीजें आपके मॉलिक्यूल में प्रेजेंट है। तो देखो ये सारी चीजें ढूंढनी तो मुश्किल होती है। अब आपको पता है ऑक्टाहेड्रल कंपाउंड ऑक्टाहेड्रल ही होगा, टेट्राहेड्रल कंपाउंड आपका टेट्राहेड्रल ही होगा, तो कैरेक्टर टेबल को याद करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो कैरेक्टर टेबल जब आप बना लेंगे किसी भी मेटल के लिए, ये आपके मेटल के लिए, वो भी कौन से मेटल, जब आप टेट्राहेड्रल की बात कर रहे हैं, ओके, तो उसके केस में अगर आप निकालेंगे, जब निकालेंगे रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन, जब आप इसका रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन निकालेंगे with the help of character table, तो आपको पता चलेगा ये दो टाइप के रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन शो कर रहा है, एक है ए वन, एक है टी टू, ओके। अभी ए वन और टी टू क्या है, ये ये शो करेंगे कि आपका सिर्फ ए वन ऑर्बिट और आपके मेटल का सिर्फ टी टू ऑर्बिट ही है जो बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होंगे, रिमेनिंग ऑर्बिट आपके एज इट इज रहेंगे, ओके। अब आप बोलेंगे ए वन और टी टू कहाँ से आ गया, देखिए ए वन और टी टू कुछ नई चीज नहीं है, ये आपके ऑर्बिट के नाम है। जैसे आप क्या करते थे CFT पे आप पर्टिकुलरली डी ऑर्बिट की बात करते थे और डी ऑर्बिट को आप एक नाम से जानते थे। कैसे, देखो अगर मैं डी ऑर्बिट बनाऊं यहाँ पे, ठीक है, ये है डी ऑर्बिट ओके ये पाँच, ये डी ऑर्बिटल है, इसमें पाँच डी ऑर्बिट है। पहला डी ऑर्बिट क्या होता है? डी एक्स वाई दूसरा होता है आपका डी वाई जेड और तीसरा होता है आपका D Z D Z X और चौथा होता है आपका D X square Y square और लास्ट वन होता है आपका डी जेड स्क्वायर ओके अब होता क्या है, जो स्टार्टिंग के तीन ऑर्बिट है, ये तीन ऑर्बिट क्या होते हैं? नॉन एक्सियल ऑर्बिट है, मैं आपको बता चुकी हूँ। Non axial non axial orbit मतलब सपोज़ ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है ओके तो ये जो डी एक्स वाई ऑर्बिट जो होंगे वो आपके एक्सिस में प्रेजेंट नहीं होंगे, ये एक्सिस के बीच में प्रेजेंट होंगे, इसलिए आप इसे बोलते हैं नॉन एक्सियल ऑर्बिट इतनी चीज़ समझ में आई? तो स्टार्टिंग के तीन जो ऑर्बिट है, यहाँ आप देखिए स्टार्टिंग के ये जो तीन ऑर्बिट है ना, ये आपके होता है नॉन एक्सियल ऑर्बिट और इनको आप क्या नाम देते हैं? अगर आप ऑक्टा के केस पे होते हैं तो आप इसे बोलते हैं टी टू जी ओके लेकिन ये ऑक्टा के केस पे बोलते हैं टेट्रा के केस पे आप इसे सिंपल क्या बोलते हैं? टी टू बोलते हैं ओके और देखो अब ये टी टू क्यों बोलते हैं? यहाँ पर जी क्यों नहीं लगा रहे हैं? देखो जी और यू आप क्या करते हैं? ऑक्टा के केस पे लगाते हैं, टेट्रा के केस पे नहीं लगाते। इसका मतलब क्या होता है? ये रिप्रेजेंट करता है जीरेट और अनजीरेट को। मतलब आपके ऑर्बिट जो है, ये आपका जो ऑर्बिट है, इसमें सिमेट्री प्रेजेंट है या नहीं, इसको दिखाने के लिए आप जीरेट और अनजीरेट का यूज़ करते हैं। अगर आपके ऑर्बिट में क्या है, सिमेट्री प्रेजेंट है, उसको आप क्या बोलेंगे? जीरेट। अगर सिमेट्री एब्सेंट है तो आप उसे क्या बोलेंगे? अनजीरेट। लेकिन टेट्रा के केस पर आपको ये सारी चीज़ें देखनी नहीं होती, तो आप इसे स्किप कीजिए, ओके? तो आप टेट्रा के केस में इन तीनों ऑर्बिट को क्या बोलेंगे? टी टू बोलेंगे। और इन ऑर्बिट को, ये जो आपके एक्सियल ऑर्बिट है, इन्हें आप क्या बोलेंगे? ई बोलेंगे। इतनी चीज़ समझ है? ई जी के बदले आप इसे सिंपल ई बोलेंगे, ओके? ये तो डी ऑर्बिट की बात है, लेकिन अभी ये तो CFT में होता था, लेकिन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में तो आप एस ऑर्बिट और पी ऑर्बिट भी ले रहे हैं, तो एस ऑर्बिट का भी एक पर्टिकुलर नाम होता है और पी ऑर्बिट का भी एक पर्टिकुलर नाम होता है। क्या होता है? एस ऑर्बिट का नाम होता है ए वन। एस ऑर्बिट को आप क्या बोलते हैं? ए वन बोलते हैं, ओके? पी ऑर्बिट देखो, पी ऑर्बिटल जो है आपका, पी ऑर्बिटल में नंबर ऑफ़ ऑर्बिट कितने? तीन। एक है आपका पी एक्स, एक है आपका पी वाई, एक है आपका पी जेड, ओके? तो ये तीन ऑर्बिट है, इन तीन ऑर्बिट को भी एक नाम दिया जाता है, इनको बोला जाता है टी टू, ओके? और इन तीनों को भी क्या बोला जाता है? टी टू बोला जाता है। और इन दोनों को क्या बोला जाता है? ई बोला जाता है, ओके? अब देखो ना, जैसे जीरेट और अनजीरेट का नाम था, जी, जी और यू हम ऐड करते थे ना, इसके आगे टी टू जी यूज़ करते थे, इसके आगे जी यूज़ करते थे, ओके? तो इनका एक मीनिंग थी, ठीक है, मीनिंग थी तभी हम यूज़ करते थे। वैसे ये ए ई टी भी क्या है, मीनिंग शो करता है। कैसे? ए जो होता है ना, ए रिप्रेजेंट करता है कि आपके ऑर्बिटल में कितनी डीजेनरेसी है। अगर ए लिखा हुआ है इसका मतलब आपका जो ये एस ऑर्बिटल है इसमें एक डीजेनरेसी होगी। और आप देखिए आपके ऑर्बिट में एक ही डीजेनरेसी है, डीजेनरेसी मतलब आपका ऑर्बिटल सिर्फ़ एक ऑर्बिट में टूटेगा, ओके। टी मतलब होता है ट्रिपलेट डीजेनरेसी। ट्रिपलेट मतलब आपका देखो ये जो आपका पी एक्सिस है ना, ये आपका जो पी ऑर्बिट है वो आपका ये पी ऑर्बिटल कितनी डीजेनरेसी शो करता है, तीन डीजेनरेसी शो करता है। कैसे? एक पी एक्स ऑर्बिट होता है, एक पी वाई ऑर्बिट होता है, एक पी जेड ऑर्बिट होता है, तभी तो आपके तीन ऑर्बिट होते हैं ना। तो ये क्या शो करता है, ये टी से रिप्रेजेंट करता है इसको, ओके।
अगला है आपका, ये देखो ये भी तीन ऑर्बिट शो करता है, ठीक है, ये तीन ऑर्बिट शो कर रहा है, इसे भी आपने टी टू बोला। ई मतलब क्या होता है? ई मतलब होता है डबलेट डीजेनरेसी, यह होता है कि डबलेट डीजेनरेसी। डबलेट मतलब कि आपका जो ऑर्बिटल है वो दो ऑर्बिट शो करेगा। कैसे आप देख सकते हो यहाँ दो ऑर्बिट शो करे, इसे रिप्रेजेंट करते हैं ई से। इतनी चीज समझ में आई। अब देखो अब आपने क्या है इरिड्यूसिबल, सॉरी जब आपने रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन निकाला तो आपको पता चला कि ए वन और टी टू ही वो ऑर्बिट है जो मेटल के वो ऑर्बिट है जो बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होंगे। इसका मतलब आपके कौन कौन से ऑर्बिट बॉन्डिंग में इन्वॉल्व हो सकते हैं, एक है ये आपका ए वन, एक है आपका टी टू। देखो टी टू आपके इन्वॉल्व होने वाले, लेकिन टी टू आपके दो टाइप के, एक है ये, एक है ये, ओके। तो देखो ये दोनों ऑर्बिट आपके बॉन्डिंग में इन्वॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। अब देखो होता क्या है ना, देखो आप भी खुद देखो कि आपके मेटल के साथ लिगेंड कितने अटैच हैं, चार लिगेंड अटैच हैं। इसका मतलब कि लिगेंड के पास भी तो अपने अपने ऑर्बिट होंगे, तो लिगेंड को मेटल के साथ अप्रोच कराने के लिए चार ऑर्बिट चाहिए, मेटल के तो चार ही ऑर्बिट होंगे ना, समझ में आ रहा है ना। मेटल चार लिगेंड से अटैच है, इसका मतलब मेटल के भी तो चार ऑर्बिट बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होंगे। तो एक तो ये हो गया, लेकिन तीन ऑर्बिट, ऑर्बिट और चाहिए, तीन कहाँ से आएंगे, यहाँ से भी आ सकते हैं, यहाँ से भी आ सकते हैं, ओके। अब देखो कल आपको ना अलग-अलग MOT डायग्राम मिलेगा, अगर आप गूगल भी करेंगे तो आपको अलग-अलग टाइप के दिखेंगे। किसी में क्या है दोनों को इन्वॉल्व कराया हुआ है, किसी में एक को बॉन्डिंग में कराया तो एक को एंटी बॉन्डिंग में नहीं कराया, तो ऐसा अलग-अलग टाइप का है। बट मैं आपको एक पीडीएफ नोट से आपको चीजें समझा रही हूँ, तो आपको मैं वही वाला बताऊंगी और आपकी मर्जी आप जो लिखना चाहते हैं, ठीक है, मतलब जो आपको सही लगेगा आप वो कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। तो ये चीज समझ में आई। तो इसका मतलब आप यहाँ से समझ गए कि मेटल का सिर्फ ये ऑर्बिट यानी कि एस ऑर्बिट बॉन्डिंग में इन्वॉल्व करेगा, पी ऑर्बिट करेगा, और डी का कौन सा आपका जो ये नॉन एक्सियल ऑर्बिट है वो ही बॉन्डिंग में इन्वॉल्व करेगा, एक्सियल पोर्शन नहीं करेगा। सिंपल सी बात है। तो अब आपको मेटल के ऑर्बिट पता चल गई, लिगेंड के भी यही ऑर्बिट होता है, जो आपने मेटल के ऑर्बिट लिए यही ऑर्बिट आपको लिगेंड के भी लेने होंगे, तभी तो ओवरलैपिंग होगी। एस ऑर्बिट क्या है, एस के साथ तो ओवरलैप करेगा ना, तो यही सारी चीजें होती है। जब इन दोनों के बीच में अच्छी ओवरलैपिंग होगी तो आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बन जाएगा, उसी को रिप्रेजेंट करके बोलेंगे हम molecular orbital diagram. तो ये चीज समझ में आई। तो देखो अब हम चलते हैं थोड़ा थ्योरी की ओर, ठीक है। मैंने आपको बेसिक समझा दिया, अब हम थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको बहुत सिंपली समझ में आएगा, ठीक है। तो देखो अब ये क्या बोल रहा है, देखो स्टार्ट करता है। ये बोल रहे हैं tetrahedral complex the molecular orbit create by the coordination profile can be seen as a result from the donation of a one electron pair from each of the four sigma donor ligand to a d orbit of a transition metal complex. Okay, तो ये क्या बोल रहा है कि आपको क्या है molecular orbital diagram शो कराना है। तो ये क्या दिखाता है, कोऑर्डिनेशन प्रोफाइल दिखाता है किस किस के बीच की, मेटल और लिगेंड के बीच पे, जिसपे क्या होता है मैंने आपको पहले ही बता दिया, लिगेंड अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है मेटल के ऑर्बिट में। ओके, अब क्या बोल रहे हैं, the visualization of a composite orbit of a tetrahedral complex in a molecular orbital framework is quite difficult because of the absence of centre of symmetry. अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि यहाँ पर मेटल के केस में आपने मेटल का क्या कैरेक्टर टेबल बनाया, उस कैरेक्टर टेबल में आपको कितनी एलिमेंट ऑफ सिमेट्री मिली। ओके, यानी कि इतना कॉम्प्लेक्स ही स्ट्रक्चर है, आप इसका स्ट्रक्चर यहाँ देख सकते हैं। ओके, सो सॉरी, यहाँ पर यहाँ पर ये दिखा रहा है इसका स्ट्रक्चर, ठीक है। अब आप यहाँ खुद ही देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो सेंटर, ये क्या है, मेटल का ऑर्बिट दिखा रहा है, ये सारे मेटल की ऑर्बिट है, ओके। अब उनमें क्या है, आपके जो लिगेंड्स है वो कहाँ होंगे, ये देखो लिगेंड्स आपके एक्सिस से अप्रोच नहीं कर रहे। कोऑर्डिनेट ऑक्टाहेड्रल केस में जो आपके लिगेंड्स होते थे वो आपके एक्सिस से अप्रोच करते थे, यहाँ आपके लिगेंड कोई भी एक्सिस से अप्रोच नहीं कर रहा। आप यहाँ स्ट्रक्चर पे भी देख सकते हैं, समझ में आ रहा है ना, मैंने ऑक्टा के केस पे क्या बताया, आपका ये मेटल है, सेंटर पे आपका मेटल लिया हुआ है आपने, ठीक है। आपके लिगेंड जो है वो आपके एक्सिस से अप्रोच कर रहे हैं, एक्सिस आपकी कहाँ है, आप यहाँ पे देखिए, ये आपकी एक्सिस है, ये आपकी क्या हो गई, जेड एक्सिस हो गई, ओके। ये आपकी क्या हो गई, वाई एक्सिस हो गई, यानी कि ये पूरी आपकी वाई एक्सिस हो जाएगी, ओके। और ये पूरी आपकी क्या हो जाएगी, जेड एक्सिस हो जाएगी, ये पूरी आपकी वाई एक्सिस हो जाएगी और ये पूरी आपकी क्या हो जाएगी, एक्स एक्सिस हो जाएगी, ओके। ये तीन एक्सिस है, लेकिन आपके लिगेंड जो है वो ऑक्टाहेड्रल के केस पे तो एक्सिस से अप्रोच करते थे, लेकिन टेट्रा के केस में एक्सिस से अप्रोच नहीं कर रहे। तभी तो आपके कौन से ऑर्बिट, आपके जो ऑर्बिट, जो आपके एक्सियल ऑर्बिट थे, मैंने आपको क्या बोला, डी ऑर्बिट में आपके जो आपकी स्टार्टिंग के तीन ऑर्बिट होते हैं, कौन से, D X Y, D Y Z और आपके डी जेड एक्स, ओके। ये तीन ऑर्बिट आपके नॉन एक्सियल ऑर्बिट होते हैं, लेकिन रिमेनिंग दो आपके कौन कौन से बच गए, एक डी जेड स्क्वायर बच गया, एक बच गया D X square Y square, okay. ये दोनों ऑर्बिट आपके क्या होते हैं, ये होते हैं आपके एक्सियल ऑर्बिट, लेकिन लिगेंड तो आपके एक्सिस में अप्रोच कर ही नहीं रहा, तो ऑब्वियस सी बात है लिगेंड जब आपके एक्सिस से अप्रोच नहीं करेगा तो एक्सिस में जो ऑर्बिट है उनके साथ कॉम्बिनेशन कैसे शो करेगा। तो वही चीज है और टेट्रा के केस में क्या होता है, आपके जो लिगेंड है, देखो एक लिगेंड यहाँ पे प्रेजेंट है, एक लिगेंड यहाँ पे प्रेजेंट है, एक लिगेंड यहाँ पे प्रेजेंट है, एक लिगेंड आपका यहाँ पे प्रेजेंट है। ये कहाँ है, कोई भी एक्सिस से अप्रोच नहीं कर रहे, तो वो ऑर्बिट जो आपके एक्सिस पे प्रेजेंट है उनके साथ लिगेंड अप्रोच ही नहीं करेंगे, वो एक्सिस जो आपके एक्सिस में प्रेजेंट नहीं है उनके साथ लिगेंड अप्रोच करेंगे। मैंने आपको बहुत अच्छे से ऑक्टाहेड्रल के केस पे एक्सप्लेन किया हुआ है, ओके। तो आपने क्या करना है, आपने यही चीज दिखाना है कि आपकी जो ऑर्बिट है, जो आपके ऑर्बिट में जो ये आपके ये है, क्या बोल सकते हैं, कोऑर्डिनेट है, वो आपके कहाँ का है, ये आपका वाई हो गया, ये आपका एक्स हो गया, ये आपका जेड हो गया, लेकिन लिगेंड आपके कहाँ से अप्रोच कर रहे हैं, इनके मिडल से, इनके बीच से, ओके, एक्सिस से अप्रोच नहीं कर रहे। तो वही चीज आपको यहाँ पे दिखाई है, आप, आप देख सकते हैं इसका स्ट्रक्चर कितना कॉम्प्लेक्स है, मेटल है, मेटल में कितने सारे ऑर्बिट है। तो वही चीज यहाँ पर कोई एक्सप्लेन करना चाह रहा है कि देखो आपको इसका एक अच्छा विजुअलाइजेशन कराना तो वैसे बहुत डिफिकल्ट है कि आपको एक एक करके सबको देखा है, ये बहुत सारा बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, ओके। लेकिन उसके बावजूद भी क्या है, हम लोग एक छोटा सा मतलब एक आइडिया लगा के एक एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम बनाते हैं for an tetrahedral complex with the help of molecular orbital theory. तो वो जो चीज है वो हम आगे को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि नीचे दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं, पहले आपको टीचर को एक्सप्लेन करना है कि तीनों एक्सिस आपको दिखानी है और लिगेंड आपके एक्सिस से अप्रोच नहीं कर रहे, ये आपको टीचर को बताना है। देन देखो ये स्ट्रक्चर मैंने आपको इसलिए ऐड किया हुआ, ये आपकी सिलेबस में नहीं है, मतलब ये अभी आपको आपको ऐड नहीं करना, ये बस इसलिए है कि टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स और टेट्राहेड्रल कोऑर्डिनेट कंपाउंड में डिफरेंस के लिए। देखो ये आपका टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, लेकिन टेट्राहेड्रल कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स क्या होना चाहिए, यहाँ पर को सी एटम कार्बन के बदले क्या होना चाहिए, कोई भी ट्रांजिशन एटम, कोई भी डी ब्लॉक एलिमेंट, और यहाँ पर हाइड्रोजन के बदले क्या होने चाहिए, लिगेंड्स होने चाहिए। ओके, स्ट्रक्चर वही रहेगा, लेकिन यहाँ पर को जो आपके एटम्स है, सेंट्रल मेटल एटम बोलिए या फिर सराउंडिंग बोलिए, वो अलग अलग होंगे। इतनी चीज क्लियर है। अब आगे बढ़िए, ये भी मैंने आपको बता दिया है ए ई टी आपके क्या रिप्रेजेंट करते हैं और आपका जो ऑर्बिट है, ये देखो ये आपको बता दिया ना, ये थोड़ा गंदा हो रहा है, बस ये चीज मैंने आपको समझा दिया कौन सा ऑर्बिट कौन सी चीज कंट्रीब्यूट कर रहा है, मतलब किस ऑर्बिट को क्या नाम से हम बोलते हैं। ओके, अब आगे देखो, अब आगे वही चीज बोल रहा है कि आपने क्या करना है, सिमेट्री एडॉप्टेड लीनियर कॉम्बिनेशन कराना है, किस किस के बीच में, मेटल और लिगेंड के बीच में। ये क्या बोल रहा है, the symmetry adopted linear combination. Symmetry adopted linear combination मतलब कि आपका, जैसे मैंने लॉक एंड की का एग्जांपल दिया ना, ऑर्बिट एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेंगे तो सही, लेकिन जो ऑर्बिट एक दूसरे के साथ ओवरलैप करके मॉलिक्यूलर ऑर्बिट का फॉर्म करेंगे वो कौन से ऑर्बिट होंगे, जिन ऑर्बिट के बीच में सिमेट्री एडॉप्टेड है, यानी कि जिन दो ऑर्बिट की सिमेट्री एक दूसरे के साथ मैच कर रही है। ओके, लॉक एंड की को आप फिट तो कर लेंगे, लेकिन क्या वो सही फिट होगा, नहीं होगा। तो फिट हो जाएँगे, लेकिन प्रोडक्ट कौन देगा, जिनकी सिमेट्री मैच करेगी। तो उन सिमेट्री मैचिंग को एक नाम दिया जाता है, इसे बोलते हैं symmetry adopted linear combination of atomic orbit. तो यही बोल रहा है the symmetry adopted linear combination of atomic orbit of a metal and ligand direct overlapping can be obtained by just using a resolving the reducible representation. तो आपको कैसे पता चलेगा कौन कौन से मेटल और लिगेंड की ऑर्बिट एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ ओवरलैप कर रहे हैं, वो कैसे पता चलेगा, जब आप क्या बनाएँगे, कैरेक्टर टेबल बनाएँगे। तो इससे आपको पता चला दो टाइप की रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन है, एक है ए वन, एक है आपका टी टू। तो ये दो ऑर्बिट है आपके मेटल और लिगेंड के, जो एक दूसरे के साथ अप्रोच करके आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिट को फॉर्म कर देंगे। इतनी चीज समझ में आई। तो वही सारी थ्योरी मटेरियल में लिखा हुआ है, ठीक है। आप ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है the symmetry adopted linear combination of these fall into a two. Okay, यानी कि आपके पास दो सिमेट्री अडॉप्टेड लीनियर कॉम्बिनेशन आपके पास फॉर्म हो रहे हैं, कौन कौन से हैं, दो हैं, एक है आपके पास ए वन, एक है आपका टी वन। ओके, तो दो कौन कौन से, यहाँ लिखा है, एक तो वन सिंगली है, यानी कि सिंगली डिजनरेटेड। मैंने आपको क्या बोला, ए क्या रिप्रेजेंट करता है, ए रिप्रेजेंट करता है सिंगली डिजनरेटेड, जिसकी जो किसकी बात कर रहा है, एस ऑर्बिट की बात कर रहा है। तो दो में से एक तो आपका सिंगली है, वन सिंगली है, एंड वन आपका क्या है, ट्रिपली जनरेटेड। ट्रिपली जनरेटेड कौन है, टी टू। टी टू आपका क्या है, ट्रिपली जनरेटेड, जो कि पी ऑर्बिट भी हो सकता है, डी ऑर्बिट भी हो सकता है। ओके, इनका इरिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन लेबल कर रखा है, जिसे आप किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ए वन और टी वन से, टी टू से इसे रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, अब इनका क्या है, यहाँ पर को कैरेक्टर टेबल आपको दिखाया हुआ है, ये चीज यहाँ एक्सप्लेन कर रहा है। अब आगे आप देखिए, अब आगे क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है the DXY, DYZ and the DZ orbit set of the metal can also have a T2 symmetry. Okay, तो आपको पता है मेटल के जो ये कौन से ऑर्बिट है, डी ऑर्बिट है। डी ऑर्बिट के जो स्टार्टिंग के तीन ऑर्बिट है, जिसे आप बोलते हैं नॉन एक्सियल ऑर्बिट। ओके, ये भी तो आपकी T2 symmetry show करते हैं सिमिलरली, लेकिन क्या है आपकी पी ऑर्बिट जो है, पी ऑर्बिट में भी आपकी तीन ऑर्बिट है, P X, P Y, P Z. Okay, इनकी सिमेट्री को भी आप क्या बोलते हैं, टी टू सिमेट्री शो करता है। यानी कि सिमिलरली जो आपके पी के ऑर्बिट है, पी ऑर्बिटल के जो ऑर्बिट है कौन कौन से, P X, P Y and P Z orbit set of a metal also having a T two symmetry. Okay, तो इनके पास भी टी टू सिमेट्री है और ये दोनों सिमेट्री क्या करते हैं, रिसेंबल करते हैं अपनी सिमेट्री को किसके साथ, with the symmetry of one of the S A L C S set of the ligand, यानी कि symmetry adopted linear combination of a ligand. तो ये क्या करता है, ये दो जो ऑर्बिट बने हैं ये लिगेंड की ऑर्बिटल के साथ, लिगेंड के जो टी टू सेट है उनके साथ क्या करता है, कंबाइन करने की कोशिश करते हैं और कंबाइन हो भी जाएँगे क्योंकि ये दोनों ऑर्बिट क्या है, symmetrically adopted linear combination show कर रहा है। चीजें क्लियर है। अब आगे बढ़िए, आगे क्या बोल रहा है, और इनके पास एक और सिमेट्री क्या बोल रहा है, देयरफॉर these same symmetry, यानी कि सेम सिमेट्री कौन से, टी टू सेट की जो सेम सिमेट्री है किस किस की, मेटल और लिगेंड, मेटल के पास भी टी टू है, लिगेंड के पास भी टी टू है और ये दोनों टी टू क्या है, symmetrically adopted linear combination show कर रहे हैं। Interact to create a three bonding and three anti bonding molecular orbit. अब मैंने आपको क्या बोला, जब आपकी ये दोनों ऑर्बिट कंबाइन करेंगे तो ये इसके पास भी कितने ऑर्बिटल है, टी टू के पास भी कितने ऑर्बिटल है, तीन ऑर्बिटल है। टी ये वाले टी टू, ये टी टू आपका मेटल का है, ये टी टू आपका किसका है, लिगेंड का है, तो इसके पास भी कितने लीनियर सॉरी कितने ऑर्बिटल है, तीन ऑर्बिटल है। तो ये दोनों कंबाइन करेंगे तो आपको कितने मॉलिक्यूलर ऑर्बिट देंगे, ये भी देंगे आपको तीन। ऐसा नहीं कि आपने क्या कर दिया, ये देखो आपने क्या है इन दोनों को कंबाइन कराया और आपने कुछ ऐसा बना दिया, ऐसा नहीं, इनके जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बनेंगे वो किसके इक्वल बनेंगे, number of molecular orbit is equal to a number of atomic orbit. जितने एटमिक ऑर्बिट लेंगे उतने ही आपके पास मॉलिक्यूलर ऑर्बिट भी होंगे। समझ में आ रहा? तो नंबर ऑफ एटमिक ऑर्बिट कितने हैं, सिक्स है, तीन इसके हैं तीन इसके हैं, तो नंबर ऑफ एटमिक ऑर्बिट सिक्स है, तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट भी कितने बनेंगे, सिक्स बनेंगे। लेकिन सिक्स में से तीन तो आपके बॉन्डिंग होंगे, बॉन्डिंग ऑर्बिटल होंगे और तीन आपके एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल होंगे। समझ में आया? तो वही चीज बोल रहा है कि आपके क्या है, जो आपकी टी टू सिमेट्री जब आपकी मैच हो जाएगी उस केस में आपके क्या होंगे, आपके मेटल और लिगेंड जब इंटरेक्ट करेगा ये क्या बनाएँगे, तीन आपके बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बनाएँगे, तीन आपके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बनाएँगे। ठीक है, <clears throat> ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्या बोल रहा है, मोर एवर आपके पास एक और ऑर्बिट बचा है सिंगली डिजेनरेटेड जो कि है एस ऑर्बिट। ओके, जिसे आप किससे रिप्रेजेंट करते हैं, वन सिमेट्री से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये बोल रहा है moreover S orbit of a metal has one A one symmetry. ठीक है, ये ए वन सिमेट्री से आप उसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो बोल रहे हैं moreover the S orbit of a metal having a A one symmetry and hence mix up with the one of the ligand of a S A L C with the A one symmetry. तो अब देखो, अब आपके पास मेटल के पास कौन सी एक सिमेट्री बची है, ए वन सिमेट्री। तो आप मेटल की ए वन सिमेट्री को किसके साथ कोरिलेट करेंगे, लिगेंड की ए वन सिमेट्री के साथ। और ये जैसे ही कोरिलेट होंगे तो नंबर ऑफ एटमिक ऑर्बिट यहाँ कितने, एक ये है एक ये, यानी कि नंबर ऑफ एटमिक ऑर्बिट कितने हैं यहाँ पर को, एटमिक ऑर्बिट है आपके टू, तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट भी आपके कितने बनेंगे टू। लेकिन इस मॉलिक्यूलर ऑर्बिट में एक आपका बॉन्डिंग एटमिक ऑर्बिट होगा, दूसरा आपका सॉरी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिट होगा, दूसरा आपका एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिट होगा। ये चीज़ समझ में आ रही? मैं आपको फ़र्स्ट लेक्चर पे से बहुत बढ़िया से समझा चुकी हूँ। हाँ ठीक है, मेरे को दोबारा बाकी चीज़ें बोलनी हो रही है और जिसने पहले से पढ़ा हुआ है तो उसके लिए भी थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, तो जितना हम बता सकते थे उतना मैं कर दी, ठीक है। अब आगे बढ़िए, ठीक है। अब अगला क्या बोल रहा है? अगला ये बोल रहा है one of the metal orbit set of the A one symmetry and the two. देखो वही चीज़ बोल रहा है, ठीक है, समझ में आया, तो उसी को वो बार बार रिपीट कर रहा है। ये आपका थ्योरी मटेरियल के लिए तो ठीक है, आप एग्ज़ाम में लिख सकते हैं, बट मैं बार बार उसी चीज़ को रिपीट कर रही हूँ जो मैं आपको बता चुकी हूँ ऑलरेडी, ठीक है। इतनी चीज़ समझ में आ रही, तो वही है, आपने क्या करना, अपने मेटल की आपको ऑर्बिट पता चल गई, एक आपके पास टी टू है, एक है आपके पास ए वन, तो वही ऑर्बिट आपने लिगेंड के भी ले ले, लिगेंड के भी टी टू ऑर्बिट लेंगे, ए वन ऑर्बिट लेंगे, इनको कोरिलेट करेंगे, इसमें सिमेट्रिकली एडॉप्टेड लीनियर कॉम्बिनेशन होगा, जिसकी वजह से आपकी क्या होगा, ऑर्बिट जो है आपके ये एटमिक ऑर्बिट, ये एटमिक ऑर्बिट कंबाइन करके मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बना लेंगे, ठीक है। अब इनका फाइनल मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल रिप्रेजेंटेशन कैसा होता है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो ये वाला जो रिप्रेजेंटेशन है ये भी गूगल ने दिया हुआ था, बट ये मैंने ऐड किया क्योंकि ये गलत है, ठीक है। आप कुछ भी मत पढ़ लीजिएगा, ये आपका गलत है, ओके। क्योंकि देखो एक चीज तो सिंपली यहीं से देख सकते हैं, यहाँ पर कोई इसने टी टू जी कह दिया है, लेकिन जब तो हम लोग क्या है टेट्रा की बात कर रहे हैं तो हमारे पास सिंपल टी टू होना चाहिए, जी तो नहीं होना चाहिए, इसलिए आप समझ जाइए कि ये गलत है, ठीक है, इसको गलत है। हम आगे बढ़ते हैं, ये वाला देखिए आप, ठीक है, ये भी आपको क्या दिखा रहा है, मॉलिक्यूलर orbital diagram दिखा रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, इतना सारा स्ट्रक्चर है करके, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपली समझ में आ जाएगा, ओके। अभी थोड़ा ब्लर भी दिख रहा होगा बट मैं क्लियर करा दूँगी आपको, और पीडीएफ तो मैं आपको शेयर ही कराने वाली हूँ, वहाँ से आप देखेंगे तो आपको और सिंपली क्लियर हो जाएगा, ओके। तो देखिए जो लेफ़्ट साइड है ना, लेफ़्ट साइड ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है मेटल्स के ऑर्बिट, ठीक है, ये आपके मेटल्स के ऑर्बिट है, ओके। और ये राइट साइड जो रिप्रेजेंट कर रहा है ये लिगेंड्स के ऑर्बिट है, ओके। अब आपको मालूम है यहाँ पे जो ऑर्बिट आप दो एक दूसरे के साथ क्या होता है, सिमेट्रिकली एडॉप्टेड लीनियर कॉम्बिनेशन कर रहा है, वो कौन कौन से ऑर्बिट है, एक तो है आपका ए वन ऑर्बिट, ओके, जो कि किसका है, एस का है, ओके, और दूसरा है आपका टी टू ऑर्बिट, जो मैंने बोला कि वो पी का भी हो सकता है, डी का भी हो सकता है, दोनों, क्योंकि पी के ऑर्बिट पी का P X P Y P Z वो भी क्या है टी टू से रिप्रेजेंट किए जाते हैं, और डी का D X square Y square sorry D X square D sorry और डी के कौन से D X Y D Y Z और डी जेड एक्स, ये भी क्या है टी टू से रिप्रेजेंट किए जाते हैं। तो आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके भाई ये दोनों ऑर्बिट को आपने कंबाइन करा के अपने प्रोडक्ट बनाना है, यानी कि आपने क्या करना है, मेटल का भी एस ऑर्बिट लेना है और लिगेंड का भी एस ऑर्बिट लेके इन दोनों को कंबाइन कराना है, तो एक आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बन जाएगा। सिमिलरली टी टू का भी, टी टू का क्या है, मेटल का टी टू ऑर्बिट लेंगे, एटमिक ऑर्बिट लेंगे, लिगेंड का भी टी टू एटमिक ऑर्बिट लेंगे, इनको कंबाइन कराना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ए वन लेते हैं, ठीक है। तो देखिए ए किसका होता है, एस का होता है। तो आप पहले यहाँ देखिए ना, यहाँ पर आप देखेंगे कि मेटल साइड, मेटल साइड यहाँ पर को कितनी लाइन ड्रॉ की है, वन टू थ्री, ओके। ये थ्री लाइन किसकी है, जैसे आप यहाँ दिखा भी सकते हैं, ये थ्री लाइन आपके पी ऑर्बिट की है, ओके।
और ये एक सिंगल लाइन किसकी है? सिंगल लाइन मतलब एस की बात कर रहे हैं। तो ये ऑर्बिट किसका दिखा रहा है? एस का। और यहाँ पर जो ये पाँच लाइन दिखाई है one two three four five ये फाइव लाइन किसकी है? डी ऑर्बिट की ओके अब एक और चीज़ आ जाती है कि मैंने पी को पहले क्यों रख दिया एस को बाद में और डी को सबसे लास्ट में क्यों? क्योंकि ये तो देखो ये एनर्जी डायग्राम है ना एनर्जी डायग्राम है तो मैं सबको ऊपर नीचे रखूँगी तो गलत हो जाएगा, ठीक है? तो ये रखने का रीजन क्या है ना? अगर आप यहाँ देखो ये मेटल का साइड है, ठीक है? तो आप किसी भी ट्रांजिशन मेटल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो आपको लास्ट में जो आउटर सेल पे या फिर वैलेंस शेल पे जो आपको ऑर्बिट मिलेंगे, वो आपको कैसे मिलेंगे? पहले आपको हमेशा थ्री मिलेगा देन आपको हमेशा फोर एस मिलेगा देन आपको मिलेगा फोर पी ओके इसका मतलब क्या हुआ? आपका जितना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बढ़ते रहता है, उसकी एनर्जी उतनी ही बढ़ती रहती है। इसका मतलब थ्री की एनर्जी सबसे कम होगी देन फोर एस की देन फोर पी की। इसका मतलब तभी मैंने यहाँ पर जो ये एनर्जी प्रोफ़ाइल डायग्राम है, जो दिखा रहा है कि ऊपर को जाते जाते क्या आपकी एनर्जी आपकी इंक्रीज हो रही है ओके तो ये क्या शो कर रहा है? जो डी ऑर्बिट है, इसकी एनर्जी क्या है? एस ऑर्बिट के कंपेयर में कम है, उसके बाद एस ऑर्बिट की, उसके बाद पी ऑर्बिट की। इतनी चीज़ क्लियर आई कि हमने क्यों ऑर्बिट को ऊपर नीचे रखा, ये चीज़ समझ में आई। अब देखो, अब ये क्या करना है, आप सबसे पहले एस ऑर्बिट को उठाइए, क्योंकि एस का जो आपका ऑर्बिट है, जिसे आप बोल रहे हैं ए वन एस के ऑर्बिट को नाम क्या दिया है? ए वन इसको आपने कंबाइन कराना है किसके? लिगेंड के ए वन ऑर्बिट के साथ। तो देखो लिगेंड में तो यहाँ दिखा हुआ है ए वन ऑर्बिट और लिगेंड का दूसरा ऑर्बिट है टी टू ऑर्बिट ओके तो लिगेंड के आपने ए वन ऑर्बिट को उठाया ओके अब ए वन को टी टू से नीचे रखा, इसका मतलब क्या है? लिगेंड के केस में ए वन ऑर्बिट की एनर्जी कम है, यानी कि ए वन ऑर्बिट आपका एनर्जी कम शो कर रहा है, इसका मतलब ये आपका ज़्यादा स्टेबल है कंपेयर टू टी टू वही चीज़ तो है, देखो बार बार वही चीज़ आती है, ठीक है? तो अब आपने क्या करना है, इसके ए वन ऑर्बिट को इसके ए वन ऑर्बिट के साथ कोरिलेट कराना है। कैसे कोरिलेट करेंगे? देखो आपका एक ऑर्बिट है, ये इसका एक ऑर्बिट है तो नंबर ऑफ़ ऑर्बिट कितने हुए? दो हुए, ओके? तो नंबर ऑफ़ ऑर्बिट दो है तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट भी कितने बनेंगे? दो बनेंगे। तो एक कौन सा होगा? दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बने तो मैंने क्या बोला था? दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट में से एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिट तो आपका बॉन्डिंग बनाएगा, एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिट आपका क्या बनाएगा? एंटी बॉन्डिंग बनाएगा, ठीक है? तो आपने सबसे पहले क्या करना है? इन दोनों को कंबाइन कराना है। तो कंबाइन कैसे कराएँगे? देखिए, देखो इससे कंबाइन करा रही हूँ, ये इसका ऑर्बिट है, ये यहाँ से आया, यहाँ से ये आ रहा डॉटेड लाइन से, ये देखो ये नीचे पहुँचा, इसका ऑर्बिट भी यहाँ से नीचे आया। आपने लाइन से दिखा दिया कि आपने इसको कंबाइन कराया, इसको कंबाइन कराया, यहाँ पर कोई एक सिंगल ऑर्बिट दिखाया। ये जो ऑर्बिट है वो आपका अब एटमिक ऑर्बिट नहीं बना, ये आपका ऑर्बिट क्या हुआ? मॉलिक्यूलर ऑर्बिट, जो आपका मेटल के ए वन ऑर्बिट और लिगेंड के ए वन ऑर्बिट का कॉम्बिनेशन है, ये बना आपका ए वन ऑर्बिट। लेकिन ये जो ए वन ऑर्बिट है ये आपका है बॉन्डिंग ऑर्बिट, ओके। तो एक बनाया, अभी आपको एक दूसरा मॉलिक्यूलर ऑर्बिट बनाना होगा, क्योंकि एटमिक ऑर्बिट कितने हैं? वन टू, तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट भी कितने होंगे? वन टू। तो आपने एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिट तो दिखा दिया, दूसरा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कहाँ मिलेगा आपको? यहाँ देखिए, ये देखो, एक तो ये है, दूसरा कहाँ है? देखो यहाँ से आपने लाइन को ऊपर की ओर ड्रॉ किया और यहाँ से भी आप लाइन को ऊपर की ओर ड्रॉ कीजिए, ये हो रहा, यहाँ से ये और गया, यहाँ से और ऊपर और यहाँ से ये, ओके। तो ये जो आपका ऑर्बिट बना, ये भी आपका एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिट है, जो कि किसके कॉम्बिनेशन से बना है, ए वन और ए वन के कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन से। तो अब आप देखो एटमिक ऑर्बिट आपके पास कितने हैं, एक दो, तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिट भी कितने बने, एक दो, ओके। अब ये वाला ऑर्बिट तो बॉन्डिंग होगा, लेकिन ये ऑर्बिट क्या होगा, एंटी बॉन्डिंग। इसे आप कैसे बोलेंगे, इसे आप बोलेंगे ए स्टार, आप इसे स्टार से रिप्रेजेंट करेंगे। ये तो बॉन्डिंग है तो आपने इसे ए से रिप्रेजेंट किया, लेकिन आप इसे इसे ए वन स्टार कहेंगे क्योंकि ये बन गया एंटी बॉन्डिंग। समझ में आया? तो आपने ये एस का बना दिया, ठीक है। अब हम देखते हैं टी टू ऑर्बिट, ठीक है। अब आपने क्या करना है, मेटल का भी टी टू ऑर्बिट लेना है, लिगेंड का भी टी टू, ठीक है। अब देखो लिगेंड के पास तो टी टू एक अकेला है, ठीक है, लेकिन मेटल के पास आपको दो जगह टी टू मिलेंगे, पी ऑर्बिट के पास भी टी टू है, डी ऑर्बिट के पास भी टी टू है, ओके। तो अब आपने क्या करना है, यहाँ आप देखिए, देखो पहले एक और चीज बता देती हूँ। देखो डी के पास आपके पास टोटल कितने ऑर्बिटल होते हैं, पांच, जिसमें क्या है, एक तो ये आपके तीन है, ये तीन आपके क्या होते हैं, इनको आप रिप्रेजेंट करते हैं टी टू से, ओके। लेकिन इन दोनों को क्या रिप्रेजेंट करते हैं, ई से। मैंने आपको क्या बोला, ई आपका क्या होता है, नॉन बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होता है, टी टू तो आपके बॉन्डिंग में इन्वॉल्व हो रहा है, लेकिन ई ऑर्बिट क्या होता है, नॉन बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होता है, ऊपर मैंने आपको बता दिया। तो इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, पहले आप देखिए नॉन बॉन्डिंग में कितने ऑर्बिट हैं, दो, तो आप क्या करेंगे, टी टू से आगे को एक लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे दो ऑर्बिट, और ये दो ऑर्बिट के ऊपर क्या लगाएंगे, ई के ऊपर लगाएंगे एन। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपका डी ऑर्बिट का जो, डी ऑर्बिटल का जो ई ऑर्बिट है वो क्या है, non bonding bond, non bonding orbit बन रहा है। यानी कि ये क्या है, अब आप इसकी एनर्जी चेक करेंगे, इसकी एनर्जी पहले जितनी थी अभी भी उतनी है, कुछ भी चेंज नहीं है, तो वही चीज आपने रिप्रेजेंट करनी है, ये समझ में आया। अब आप इसका लेंगे टी टू ऑर्बिट और पी का भी बचा, सॉरी पी का भी बचा आपके पास टी टू ऑर्बिट, ओके। तो आपने क्या करना है, देखिए आप क्या करेंगे, आपने डी का टी टू ऑर्बिट कैसे रिप्रेजेंट किया, देखो डी का ये है आपका टी टू ऑर्बिट, ओके। तो यहाँ देखो तीन लाइन रिप्रेजेंट की जा रही है, ओके। मैं बहुत गंदा लाइन ड्रॉ कर रही हूँ बट देखिए, हाँ एक मिनट, ये देखो ये है डी का टी ऑर्बिट, ओके, ये है आपका डी का T orbit, okay, T two orbit. इसमें नंबर ऑफ लाइन कितनी है, one two three. Number of line क्या रिप्रेजेंट कर रही है, नंबर ऑफ ऑर्बिट, ओके। अब देखो ये तो आपका डी का हो गया, डी का ये आपका ऑर्बिट वाला है, ओके। अब यहाँ को आपको जाएगा डी का एंटी बॉन्डिंग, एंटी बॉन्डिंग भी तो होगा, ये बॉन्डिंग में इन्वॉल्व हुआ तो ऊपर वाला एंटी बॉन्डिंग, तो एंटी बॉन्डिंग में भी तीन होंगे, वन टू थ्री, ओके। अब देखो ये तो आपका टी का था, मतलब डी का था, डी ऑर्बिट की टी टू ऑर्बिट थे, ठीक है। अब पी के टी टू ऑर्बिट देखिए, पी के देखो, पी के टी टू ऑर्बिट क्या है, ये तो ऊपर की ओर जा रहा है, वन टू थ्री, तो ये ऊपर की ओर जा रहा है, लेकिन इसके नीचे वाले ऑर्बिट जो ये है बॉन्डिंग, एंटी बॉन्डिंग वाले हैं, ये इसी के साथ कंबाइंड हो रहे हैं, किसके, डी के साथ कंबाइंड हो रहे हैं, वन टू थ्री। इतनी चीज समझ में आई। अब देखो अब अगली चीज क्या बोल रहा है, ये देखो अब हुआ क्या, अब आप बोलेंगे कि देखो ये ऑर्बिट कहाँ से बन गए, समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रही हूँ? पी के पी के ऑर्बिट पी के भी तो आपके तीन ऑर्बिट है, इसे आपने क्या किया? पी के टी ऑर्बिट को टी टू ऑर्बिट को तीन को ऊपर डाल दिया, तीन को नीचे। अब आप देखो कि ये जो नीचे के तीन बने, ये तीन ऑर्बिट को तो आप बोलेंगे बॉन्डिंग, ओके, ऊपर के तीन को आप बोलेंगे एंटी बॉन्डिंग। लेकिन ये जो तीन बने ना, जो पी का और डी का दोनों का कॉम्बिनेशन है, इसे आप बोलेंगे नॉन बॉन्डिंग। नॉन बॉन्डिंग मतलब ये बॉन्डिंग में इन्वॉल्व ही नहीं हुआ है, समझ में आया? यानी कि पी के तो आपने क्या लिया, पी का पास भी टी टू ऑर्बिट था, डी के पास भी टी टू ऑर्बिट था, लेकिन पी के टी टू ऑर्बिट को आपने कहाँ इन्वॉल्व किया, एंटी बॉन्डिंग में, और डी के टी टू ऑर्बिट को आपने कहाँ इन्वॉल्व किया, बॉन्डिंग में। समझ में आया? और इन दोनों का जो ये ऑर्बिट बना, इनको इन्वॉल्व कर दिया नॉन बॉन्डिंग में, समझ में आया? तो अब आपका जो मैटर, जो आपका लिगेंड है वो कैसे अप्रोच करेगा? ऑब्वियस सी बात है, लिगेंड के जो टी टू ऑर्बिट है ये भी बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग में जाएंगे। तो ये टी टू का जो लिगेंड का जो टी टू ऑर्बिट है ये बॉन्डिंग किसके साथ करेगा, डी के साथ करेगा, लेकिन एंटी बॉन्डिंग किसके साथ करेगा, पी के साथ करेगा। आप देख सकते हैं ये कर दिया इसने पी के साथ एंटी बॉन्डिंग। समझ में आ रहा? ये डायग्राम थोड़ा घिचर पिचर हो रहा, बट ये एंटी बॉन्डिंग किसके साथ बनाएगा, पी के साथ बनाएगा, और बॉन्डिंग किसके साथ बनाएगा, डी के साथ बनाएगा। समझ में आया? तो ये इसका एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है, कंफ्यूज मत होना। ये जो पोर्शन था इसका, ये पोर्शन कहाँ चला गया, ये चला गया नॉन बॉन्डिंग में, समझ में आया? तो आप बोलेंगे कि इसका, इसके पास भी एक ऑर्बिट ऊपर भी होना चाहिए, इसका एक ऑर्बिट नीचे भी होना चाहिए। तो इन दोनों के पास एक ही ऑर्बिट है ऊपर नीचे वाले, और उनको आप कहाँ डाल रहे हैं, नॉन बॉन्डिंग में। तो आप इसे क्या लिखेंगे, इसे आप बोलेंगे टी टू, लेकिन टी टू के ऊपर क्या साइन लगाएंगे, एन। अब आप देखिए यहाँ आपके पास नॉन बॉन्डिंग में कौन कौन से ऑर्बिट है, यहाँ नॉन बॉन्डिंग में ई भी है और टी टू भी है, ये दोनों आपके नॉन बॉन्डिंग में आ गए, ये सारे आपके बॉन्डिंग में आ गए, समझ में आया? तो यही इसका एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम होता है, समझ में आया? अब ये है कि साइड में क्या है, इन्होंने थोड़ा स्ट्रक्चर वगैरह दिखा के बना रखा है, तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा। आपकी मर्जी, अगर आप सिंपली समझ जा रहे हैं तो स्ट्रक्चर बनाने में भी कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। तो ये है आपका एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम, सिंपल था ना, बट थोड़ा चीज ध्यान में रखना कि मेटल का जो ये पी ऑर्बिट है, मेटल का पी ऑर्बिट है, ये कहाँ जा रहा है, कहाँ बॉन्डिंग बना रहा है, कहाँ एंटी बॉन्डिंग बना रहा है, डी का डी ऑर्बिट कहाँ बॉन्डिंग बना रहा है, कहाँ एंटी बॉन्डिंग बना रहा है, और आपका जो लिगेंड का टी टू ऑर्बिट है वो कहाँ बॉन्डिंग और कहाँ एंटी बॉन्डिंग बना रहा है, ये चीज ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो यही था आपका molecular orbital diagram for an tetrahedral complex, ठीक है। तो ये मैंने समझा दिया, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही होगी तो देखिए पहले आप ऑक्टाहेड्रल देखिए मेरे अकॉर्डिंग, तो तब आप टेट्रा में जाइए, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल क्या है ना, अगर आप ऑक्टाहेड्रल में तो हमने बहुत बेसिक से चीजें उठाई है, अगर आप वो समझ जाएंगे तो टेट्राहेड्रल भी बहुत सिंपली समझ जाएंगे, ठीक है। तो होप समझ में आएगा, फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो पूछ लीजिएगा, ठीक है। थोड़ा कंफ्यूजिंग मतलब कि आ, ये हो जाता है कि कौन सी चीजें बताऊं, कौन सी चीजें ना बताऊं, कौन सी चीजें पता होगी नहीं पता होगी, मुझे भी नहीं पता कि कौन देख रहा है कौन नहीं देख रहा, बट जितना हो सके मैं आपको सोच सकती हूँ कि इतना आपको पता होगा तो मैं उतनी चीजें आपको बताती हूँ, ठीक है। तो यहीं पर हम अपना लेक्चर फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जिस पर हम बात करेंगे molecular orbital diagram for an square hedral complex, ठीक है, सॉरी स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो अभी वीडियो को फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।